प्रशान दुबे प्रगती इंस्ट्यूट सरकंडा ब्लास्पूर के अफिस्यल डूट्व चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं जैसे कि आप जानते हैं मैं कलेंडर का सिरीज लेकर आ रहा हूं पिछला दो पार्ट कलेंडर का पार्ट वन और पार्ट टू लेकर आ चुका हूं जिसमें आप सबका अच्छा रिस्पॉंस आया है मुझे आज मैं कलेंडर का लास्ट पार्ट थार्ट पार्ट लेकर आने वा एक series complete कर रहा हूँ, calendar लाया, calendar को complete किया, आगे और भी कुछ-कुछ topics लाते रहूँगा, जिसका पूरा-पूरा topic में अच्छे से आप तक हुचाते रहूँगा. जैसे कि हमने पिछले पार्ट में calendar में पढ़ा है, आप सबको ग्याद है, कि calendar जो है हमारा, starting में मैंने समझाया था, कि पूरा-पूरा आधार है उसका extra day concept, अत्रिक दिन सलकुरपना. यह अत्रिक दिन क्या है, extra day क्या है, मैं पहले पार्ट में अच्छे से describe किया था, आप i button में click करके उसको आप देख भी सकते हैं. मैं फिर भी आज, क्योंकि total जो आज पढ़ने वाले हैं, वो extra day पे ही बेज रहेगा, तो जो extra day जो है, उसको दुबारा समय फिर से आपको समझाता हूँ. Extra day है क्या? किसी भी calendar में, किसी भी तारिक को, किसी भी संख्या को, हम अगर 7 से डिवाइड करते हैं, और 7 से डिवाइड करने पर जो सेज फल आता है, remainder आता है, वो remainder को ही हम क्या कहते हैं, extra day कहते हैं, अत्रिक्ट दिन कहते हैं. जिसे मैंने ताया था कि एक साधरान वर्स में 365 दिन को, 365 को 7 से भाजित करते हैं, तो एक से साथा है वो, तो हम कहेंगे, एक साधरान वर्स में एक विसम दिन होता है, या एक extra day होता है, लीप एर में दो extra day होता है, हमने पिछले क्लास में देखा था, कि जनवरी में कितना extra day होता है, तो जनवरी में 31 दिन होता है 31 को 7 सिभाजित करेंगे तो 7, 4, 28 तब पूरा कर जाएगा जो बचा 3 वही क्या था हमारा सेसफल और सेसफल कोई क्या कहते हैं एक्स्टाडे कहते हैं तो अज पूरा जो हमारा कॉंसेट रहेगा वह एक्स्टाडे कॉंसेट पर बेज रहेगा तो मैं लाइन से चीज़ों को समझाता हूँ आप ध्यान पूरक समझिएगा बिसिकली हम पढ़ने क्या वाले हैं समझना आज हम पढ़ने वाले हैं कि सफ्टाग कोई तारिक जैसे माले जे 31 मैं 2020 कौन सो दिन था जैसे मैं कहूं कि सो वर्सों में या 100 एर्स में कितने लीप एर होंगे और कितने सिम्पल एर होंगे तो आप कहोगे सर कि हर चौथा वर्स लीप एर होता है को सो को चार सिभाजित कर दीजिए तो बचा आपका अलिप वर्स जाएगा लेकिन आपको ध्यान होगा, क्योंकि सदाबदी वर्स है, और 100 को मैं 400 सिभाजित कहूं, भी भाजित नहीं होगा, मतलब इस सववा वर्स कैसा है हमारा साधरन वर्स है, तो 100 वर्स में total 76 साधरन वर्स, simple year होता है, और 24 leap year होता है, leap verse होता है, है ना, bilingual रहेगा, कभी हिंदी, होते हैं, और 24 leap verse होते हैं, अब मैं तो इसको और डिटेल समझा दूँ, जिससे आपको doubt ना रहे, एक साधरन वर्स में कितने extra day होते हैं, तो आपको होगे, एक extra day होता है, पहले वीडियो में clear किया था, तो 76 एक गुड़ा कर दिये, एक leap verse में 2 विसमदिन होते हैं, तो 24 leap verse म इसको मैं अगर एक बार और हल कर दूँ, 76, 24 दूनी, 148, इन दोनों को आप, sorry, 48, दोनों को जोड़ेंगे, तो कितना होगा आपका, 124, 124 को अगर मैं 7 से भाजित कर दूँ, तो 119 तक पुरा कर जाएगा, 6 फल कितना मचेगा, 5, इस 5 6 फल को ही क्या कहते हैं, मैं बहुंग 200 वर्सों में कितने विसम दिन होंगे, या कितना extra day होगा, तो भईया, 100 में 5, तो 200 में कितना हो जाएगा, 5 गुरा 10, जब भी मैंने कहा थी, 10 से बढ़ा आएगा, 7 से डिवाइड कर देंगे, कितना 6 फलाया, 3, तो मैं कहूंगा, 200 वर्सों में कितने विसम दिन होंगे, तो भईया, 100 में 5, तो 300 में कितने हो जाएगे हमारा, 5 गुरा 3, इसको मैं हल का रूपंद्रा, मैंने कहा 7 से जब भी बढ़ा आएगा, उसको मैं 7 से डिवाइड कर दूँगा, 7 दूनी चवदा, तो हमारा 6 फल कितना आएगा, 1, इस अभी 6 फल है, और 6 फल को ही हम अत्रिक्त दिन कहते हैं, या extra day कहते हैं, तो 300 वर्सों में कितना extra day आ रहा है, 1, अब मैं कहूं, 400 वर्सों में कितना extra day आएगा, समझेंगे बातों को ध्यान से, भईया, सब में ये 2 था, 2 गुना किये, 300 वर्स, 3 गुना किये, तो 400 वर्स है, तो क्या गुना करेंगे, जी, 4 गुना करे है सुन्य अब इसी बात को ध्यान से आप समझेंगे जैसे मैं कहूं कि 400 वर्सों में एक स्टार डे की संख्या बताईए या अत्रिक दिन कितने होंगे तो 400 वर्सों में अत्रिक दिन कितने होते हैं सुन्य होते हैं अब मैं कहूंगा या 400 वर्सों में सुन्य होते हैं तो 800 वर् जोड़ हैं और सेवन से विभाजित करते हैं तो इतने एक्स्टा डे निकल कर आ रहे हैं बात समझेंगे आपको ध्यान की वल कितना रखना है कि 100 वर्सों में 5 विसम दिन होंगे, 200 में 3 होगा, 300 में 1 होगा, 400 में सुन्य होगा और आने वाले 400 वर्सों में क्या हो जाएगा, एक्स्टर डे की संख्या या विसम दिन की संख्या कितनी हो जाएगी, हमारी सुन्य हो जाएगी यह आगे और भी काम आएगा है, पांस दिने, एक में तर डिस्क्राइब क्यों किया हूँ, आखे की आप वीडियो कंटीन देखेंगे, समझ में आएगा, तो यहां तक बाते क्लियर हुआ हमारा, अब यहां एक क्यों चूड़ा है, इसको क्लियर कर दूँ मैं, 100 वर्सों में इसमें 24 होगा, इसमें 24 होगा, तो 24, 24, 24 और 400 वर्स में कितने हो जाएगा, 25, ठीक है, समझेंगे बात को ध्यान से, अब हम चीजों को आगे समझते हो चलते हैं, कि 100 वर्सों में हमारा एक्स्टरडे 5 हुआ, 200 में 3 हुआ, 300 में 1 हुआ, 400 में सुनने हो यह यह कहां काम सोला सो में कितना होगा, सुन्य एक्स्टरडे होते हैं, और सो में 100 वर्सों में कितने होते हैं, 5 एक्स्टरडे होते हैं, लिखा हुआ हुआ हूँ, मैं दोनों को जोड़ दूं कितना हो गया 5, तो मैं कहूंगा, सतरा सो वर्सों में भी कितने विसम दिन होते हैं, कितना एक अगर मैं कहा, अठारा सो वर्थो में कितना होगा, तो भीजा, 16-100, और शोला सो इधर कितना आएगा, दो सो, आप सबको बता है, 16-00 में विसम दिन सुन्य होते हैं, और दो सो में कितना हो जायगा, आपका, अगर कहूंगा,暗र मैं कहूंगा, और 300 में कितना होता है, एक हमने निकाल के रखा है, तो मैं कहूंगा, 1900 वर्सों में कितने भी समधिन होंगे, तो आप क्या कहोंगे, एक, बाते समझ में आ रहा है, अगर मैं एक और एक्जामपल लेता हूँ, मैं कहा, 2100 में, मैं कहा, 2100 वर्सों में, या 2100 यर्स में, कितने ए एक्स्टर डे होगा यहां तक बाते समझ में आई अपको इतनी सी बाते ध्यान रखना है कि हमको हमेशा 400 और 400 के गुरज में ही क्या करना है हमको इसको तोड़ना है अब धिये दिर हम आगे बढ़ेंगे चीजों को समझते हुए हमने एक बास समझा कि 100 वर्सों में 5 एक्स्ट 300 वर्सों कितने है एक और 400 वर्सों कितने है सुन ठीक इतनी बाते हमने क्लियर कर चुका है इसको ध्यान रखेगा अब अब हम पर्टिकुलर निकालेंगे पर्टिकुलर कोई डेट हम निकालेंगे जैसे माल लो मैं कहूं कि 3 मार्च 1923 को कौन सा दिन था मैं आपसे पूछ रहा हूं कि 3 मार्च 1923 को कौन सा दिन था अब थोड़ा ध्यान समझना थोड़ा सा समझेंगे एक दूपर समझेंगे फिर अपने आप फ्लो में पृस्त बंते चले आते हैं ध्यान समझना हम पर्टिकुलर कोई कोड नहीं यह सब कोड नी रट रहे हैं जी हम ना कुरा कॉंसेट साथ चीजों को बनाएंगे अब समझेंगे बात ध्यान से मेरे को तीन मार्च 1923 कौन सो दिन था कहा गया तो मैं कैसे ग्याद करूँगा सबसे पहले तो मैं क्या करूँगा सन एक सन एक सन एक से लेकर 31 दिसंबर 1922 तक का एक्सटर डे निकालूँगा तो जब भी आप ध्यान रखेगा जो इयर दिया रहेगा उसमें एक कम करके लिखेंगे कितना लिखेंगे 1922 लिखेंगे 1923 था क्या लिखें 1922 अगर मान लोग उननिसो पचास होता तो क्या लिखतें 1949 अभी मैंने समझाया इस तरह का चीज़ भी रहेगा कैसे तोड़ेंगे 1922 को हम कैसे तोड़ेंगे जी 1922 को मैं तोड़ सकता हूँ आपका 1600 वर्सों में कितने होंगे और तोड़ूंगा कितना होगा 300 वर्सों में कितने होंगे 1900 को 16 और 1900 हो गया बचा कितना 22 वर्स तो 22 वर्सों में कितना होगा और अगला देखेंगे आप समझेंगे बाध्यान से हमने देखा कि 1600 वर्सों में मतब 400 में सुन्य हो रहा है तो 16 सो में कितना होगा 300 वर्स में कितना होगा 1900 वर्सों तक निकाल लिए विसम दिन हम 1900 में कितना हो गया केवाल एक अब 22 वर्स में भया अब ये 1922 1900 खतम हुआ अब बच्चा होगा 20 वर्स उस बीच में leap year भी आ रहा होगा तो भया, 22 words में कितने विशंदिन होगे तो का कहोगे, आप 22 कहोगे एक साथान verse में एक, तो 22 words है 20 लेकिन पूरे का, पूरा 22 words आपका साथान verse तो होगा नहीं, बीच में leap year आएगा तो उस leap year गयाद करने के लिए एक ठ्वस आपको ध्यान रखना पड़ेगा, यहां पस आपको, कि जो भी आप लेंगे, उसमें क्या करेंगे, आप 4 से भाजित करेंगे, ध्यान समझेंगे बातों को, और यहां पस exactly कटेगा, समझेंगे बात ध्यान से, 22 को मैं 4 से भाजित करूँ, तो 4, 5, 20, जहां तक पू हम किये कितना हुआ, 1922, 1922 को भी, 1900 करेंगे, 1900 को, 1600, 300 तो उड़ ली हमने, बचा 22 वर्स, पूरा का, पूरा 27 वर्स होगा नहीं, बीच में लीप वर्स आएगा, तो बीच का लीप वर्स गयात करने के लिए हम क्या करेंगे, पस, जो भी संख्या रहेगा, उसको 400 रहित कर द फरवरी में कितना एक्स्टडे होता है, पिष्ट वडियूम समझे थे हमने, तीन, फरवरी में कितना होगा, क्योंकि 1923 सधरन वर्स है, तो सुन्ये, और यहां रखना, मार्च का निकालना है, जो जो तीथी दिया रहेगा, जिस दिन का निकालना रहेगा, उसी दिन को ही हम लेंगे, आई बास समझ में, तो इन तीनों को जोड़ दूँ, तो कितना हो रहा है, 6, देखिए, यहां से इसको 100 भी कर सकते हैं, मैं समझाता हूँ अच्छे से, देखिए, यह 22 है, जब भी संख्या 7 से बड़ा हो, तो इसको काड़ देंगे, मैं 7 से काटूंगा, तो 7 या 21 तक कुरा कड़ी आएगा, तो कितना से सुलचेगा आपका, एक, तो 5, 6 और ये 7, 5, 6, 7, देखिए, 22, 23, 25, 27 जोड़ोंगे, तो भी वही आने वाला है, लेकिन छोटा कर देना जादा आसान है, तो 5, 6 और 7 हो यहां पस, यहां कितना आया, 6, और मैं 7, यहां का 7 और 6 को जो कितना आया जी आपका, 6 और सब्ताह का छट्वा दिन कौन सा होता है, सनिवार, तो मैं कहूंगा, 3 मार्च 1923 को कौन सा दिन है, तो आप क्या कहोगे, सनिवार ये स्टरडे है, ये 6 सनिवार कैसे हुआ भी, तो देखो, 0 क्या होता है, संडे, 1 होता है मंडे, यह जानकारी हो मार्च 1930 को कौन सा दिन था, तो आप क्या कहोगे, सनिवार ये अगला कुसम देखेंगे, मुश्रिक समझेंगे, 15 आपर 1920 मैं डेट को लिया हूँ, क्योंकि ये कैसा है, लीप वर्स है, समझेंगे बात ध्यान से, मैंने कहा था, एक कम करेंगे, 1919, जल्दी समझेंगे, पहला लीप वर्स होंगे, लीप वर्स होता है, तो यहाँ पस एक और याद रखेंगे, चार्च डिवाइड करेंगे, है ना, समझेंगे, सुरूम थ्रॉस लेंदी लगेगा, जैसे समझेंगे, चीज़े आसान हो जाएगा, 16 वर्स में, 300 में, 11, 19, अब 4 से काटेंगे, पूरा ब समझेंगे, मार्च में 3 होता है, क्या आता है, मैं पिछले वर्स में क्लियर कर चुका हूँ, अप्रेल, जिसका निकालना होगा, जी, उसका तारिक को ही लेते हैं, है ना, समझा रखा हूँ, 15, आप यहाँ पंदरा जोड़िये, या 15 आ रहा है, जब भी 7 से बड़ा आएग और यह हो गया 24, आप चाहो तो इसको भी काट के छोटा कर सकते हो है ना, आपके अनुसार है, आभी फिलाल समझ रहे हैं, इसलिब समझा रहा हूँ, 3, 4, 5, 3, 4, 3, 7, और यह कितना हो गया यह 8, अब 8 और 24 को मैं जोड़ दूँ, तो कितना आ रहा है जी यह, 32 आ रहा है, मै तो मैं कहूंगा, 15 अप्रेल 1902 को कोन से दिन होगा, तो गुरु आ, इतना भी जहां रखना है, जब भी 7 से बढ़ा आएगा ना, तो 7 छोटा कर देना, 7 सिभाजित करना, जो 6 फल आएगा उसी को लेना, मैं पहले पार्ट में इन चीजों को और अच्छे से क्लियर कर चुक अप्रेल 2010, समझेंगे, एक कम करेंगे, तो कितना हो जाएगा, यह 2009 होगा, अब 2000 कैसे तोड़ेंगे, 2009 और 9 बटा 4, जब भी यह संख्या 4 से बढ़ा होगा, तो एक डिवाइड और करना पड़ेगा, 2000 वर्सों में सुन्य, 9 वर्सों में 9, अब इसको 4 दूनी 8, 4 दूनी 8, ठीक, कहां तक जाना है, अप्रेल तक, तो यहाँ सिंपल सी बात है, जन्वरी में 3, क्योंकि 10 साधान वर्स है, तो सुन्य लेंगे, मार्च में 3, अप्रेल का निकालना है, तो मैंने कहा था 9 लेलो, यह 7 से बढ़ा हो, तो काट के लेलो, तो इसको 7 से भाजित कर दूँगा साथ, एक कम साथ, तो सेस फल कितना बचेगा हमारे हाँ पस, दो बचेगा, यह फर्स्ट पार्ट में सब चीजों को अच्छे से क्लियर कर रखा हूँ, तो पहला पार्ट आप आई बटन में क्लिक करके बिल्कुल देख सकते हैं, है ना, चलिए, अब इसको जोड़ ले, इ सेस फल कितना आने वाला है आपका 5, और पांच सेस फल आया, तो 5 क्या होगा, Friday होता है, 0 का संडे होगा, तो 5 क्या होता है, सब्ताग बाच्छो दिन कोन सो होता है, सुक्रवार होता है, ठीक है जी, इसको आप समझ सकते हो, इसको मैं छोटा छोटा लिखा हूँ, समझेंग तो मैंने क्या लिया 9 अपरेल सब्सक्राइब करता हूं कि आपको विशक्ताह का कोई तारिक निकालना हो तो किस प्रकाया निकाल सकते हैं यह मैंने आपको तरीका सिंधाया आप प्रेक्टिस करिएगा मेरे वाट्सप नमबर में बहुत सारे मेसेज आते रहते हैं और कुछ पर आते रहते हैं कभी कुछ डाउट हो तो कमेंट के थूँ या किसी भी मांध्यम से आप में तक पहुंचते हैं वाटसब के थूँ किसी भी थूँ आप में उसका solution कहुंचाता हूँ मेरे जो offline student है वो सब जो without रहता है मुझे तक कहुंचाते हैं मैं उसका solution उन तक कहुंचाता हूँ मैं बारिकी सब्सक्राइब से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ अगर मानलोग किसी एक ही वर्स का दो तारिक उछा जाए कि 2019 को जैसे मैं लिखा हूँ हूँ 21 जनवरी 2019 को सोंबार है तो 10 जुलाई 2019 को कौन सा दिन होगा मैंने लिखा हूँ 15 जनवरी 2020 को बुधवार है 31 मैं 2020 को कौन सा दिन होगा इस प्रकागर प्रस्न CGPAC हमारा फूच चुका है पिछले साल ही है ना समझेंगे धियान से करना क्या है समझना बड़ा असान होता है यह 21 जनवरी 2019 को सोंबार है कहा है मतलब जनवरी का सॉल्यूसन समझेंगे हल कर रहे हैं जनवरी का 21 दिन बीद गया है तो साथ स्वाहित का है सेस्वर कितना आएगा जी तीन यह सब पहले वीडियो अच्छे समझा रखा हूँगा ना फरवरी धियान रखेंगे सिंपल साधरन वर्स है तो फरवरी में कितने होंगे सुन्य मार्च में कितने होते हैं तीन, अप्रेल में कितने होते हैं, दो, अप्रेल के बाद क्या आता है, हमारा मई, तो मई में कितना होता है, तीन, जून में कितना होगा, दो, निकालना किसका है, जुलाई का, तो जिसका निकालना रहता है, उसके तारिक को हिलेते हैं, दस भी लेगो है तो गलत आंसर नहीं आए गली छोटा कर दें भी या साथ एक कम साथ और यह कितना बज़ गया तीन सेसफल एक्स्टार डे मतलब सेसफल ही होता है सेवन से डिवाइड करने अपर अब जोड ले जोडने में क्या रहा है मैं कहा था जब भी संख्या साथ से बड़ा आए साथ से भाइड कर दो साथ दुनी चवदा क्या सेसफल बच रहा है दो तो यहां मां सोचना कि दो सर मंगलवार है ऐसा नहीं जो दिया रहेगा उसमें हम जोड देंगे तो मंडे में दो जोड दो मंगलवार और बुधवार तो 10 जुलाई 2019 को कौन से दिन होगा बुधवार आप कलेंडर खुर के देख सकते हैं मैं एक से डेट लिया हूँ अब यहां पास साधान वर्स था मैं यहां लिया हूँ लीपवर समझेंगे मैंने क्या कहा 15 जनवरी दोहर बीस तो सबसे पहले तो हमने सिखाया कि 15 जनवरी दिया हुआ है तो जनवरी 31 महें दिन का होता है 15 माइनस कर दिया बचा कितना 16 बचा 16 आया 16 को मैं 7 से विभाजित कर दू तो 7 दूनी 14 16 कितना बचेगा 2 अब फरवरी समझेंगे क्योंकि ये साधरन वर्स नहीं लीप वर्स है तो लीप वर्स में फरवरी कितना होगा 1 फरवरी के बाद मार्च में कितना होगा 3 मार्च के बचा महना आता है अप्रेल अप्रेल कितना होगा 2 मार्च अप्रेल मैं आता है अब समझेंगे बात ध्यान से मार्च, अप्रेल, मई तो मई का जो तारिख दिया रहता है किसी महने जो तारिख निकालना रहता है उससे ही भाजित करते हैं साथ से तो साथ चोग ठाइस पुड़ा कर जाएगा बचा कितना? तीन अब देखो भी, यह मोलना हूँ असर मई 31 दिन का ही होता, भी 31 पूछा है तो 31 लिए उसको है न, अब जोड़ लेंगे 2, 1, 3, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 जोबन कितना आ रहा है? 11, मैंने कहा जब भी संख्या 11 से बढ़ा आएगा जी, भाजित कर देंगे 11, 7 से है न, 7 कम 7, कितना आये हैं हापस? 4, तो गुधवार में हम क्या करेंगे? 4 जोड़ देंगे, तो गुरुवार, सुक्रवार, सनिवार और रविवार और 31 मैं, 22 को आप प्लेंडर खोड़ कर दे सकते हैं कौन सा दीन है, तो आप क्या कहोगे? तो मैं दो कोशन लेकर समझा दिया, CGPAC पिछले ही एक्जाम में इस प्रस्त को पूछा है यह इस टॉपिक या इस ट्रिक को या इस कॉंसेप को कब लगाना है? जब पर्टिकुलर किसी एक वर्स का ही पूछा जाए यहां देखिए, यहां 2019 है, 2019 है यहां 2020 है, यहां बस 2020 है किसी एक वर्स का दो दिथी पूछा जाए मैं खलका से ट्विस्ट समझाओ इस प्रस्त में जैसे मान लो, मैं इस प्रस्त में ऐसा कर दू अभी हमने संडे निकाला था मैं कहे दूँ इसको संडे दे दूँ और इसका पूछ दूँ मतलब मै का दूँ और जनवडी का पूछ हूँ हमने का सिखा जनवडी से जुलाई मतलब पहले मन से आने वाले मन्त का पढ़ा हमने इसमें भी पहले मन्त से आने वाले मन्त का पढ़ा हमने मान लो भईया दिसंबर का दे दे और जनवरी पूछ दे या नौवंबर का दे दे जुलाई पूछ दे मतलब बाद वाले महना का दे और पहले वाले महना का पूछे इस प्रकार तो ये बनने का जो procedure है ये same रहेगा, कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है समझ म्यारी बाते अगर पहले महने का दिया है और बात का महने का पुछा तो क्या कर रहे हैं? जोड रहे हैं अगर बात के महने का देगा और पहले का महने पुछेगा तो हमेंसे क्या करेंगे, माइनस करेंगे और संडे में भीया, चार माइनस कर देंगे तो क्या होगा, वैनस डे तो ध्यान रखना, पहला मन्त पूछा बाद का मन्त पूछा बाद का मन्त पूछा, तो जोड़ेंगे बाद का मंत दिया और पहले का महिना पूछा तो हम इसे क्या कर देंगे घटा देंगे तो इस प्रकार ये सेकंड जो टॉपिक हमारा इस प्रकार है इसको हम हल आज का लास्ट पार्ट की किसी सताबदी वर्स सेंचूरी येर का फर्स डे क्या हो सकता है लास्ट डे क्या हो सकता है या कोई दिन लास्ट भी हो सकता है फर्स भी हो सकता है इसका हम ध्यान रखेंगे देखो मैंने अभी आपको समझाया था कि 100 वर्सों में 100 येर्स में कितने एक्स्ट डे होते हैं 5 200 येर्स में कितने होते ह तो क्या कहा था आपने तीन 300 एर में कितने हैं तो कहूंगे एक और 400 वर्सो या 400 एर में कितना कहा था मैंने सुन्गे कहा था समझेंगे सब्ताह का पांचो दिन क्या होता है सुक्रवार होता है सब्ताह का सब्ताह का पांचो दिन सुक्रवार होता है Wednesday, बुधवार और एक क्या होता है हमारा Monday, सोमवार और सुन्य क्या होता है हमारा Sunday, रविवार तो किसी भी सताबदी वर्स का अंतिम दिन last day क्या हो सकता है तो आप कहोगे सुक्रवार, बुधवार, सोमवार या हरविवार, समझेंगे बाद ध्यां से अब समझना अगर मुताओ, सववा वर्स का अंतिम दिन सुक्रवार है, तो दो सववा वर्स का प्रथम दिन क्या होगा सनिवार तो होगा ना जी, क्या होगा हमारा Saturday, सनिवार मैं यहां लेकिता हूँ, first day प्रथम दिन, first day अगर सववा वर्स का अंतिम दिन सुक्रवार है, तो सववा वर्स का प्रथम दिन क्या होगा सनिवार, तो भया दो सववा वर्स का अंतिम दिन बुधवार है, तो तिन सववा वर्स का प्रथम दिन क्या होगा, गुरुवार Thursday, 300 hours का अंतिम दिन सोंवार होगा तो 400 hours का पहला दिन क्या होगा Tuesday होगा समझेंगे बातों को ध्यान से अगर आप से पूछा जाता है यह railway के परिक्षा में पूछा जा चुका है यहां समझेंगे ने इसलिए अलग से बता आ रहा हूँ अच्छे से, बुक में देता है, clear, defined नहीं होता है आपको क्या ध्यान रखना है अगर basically exam में क्या twist कुछता है समझेंगे पहला चीत कुछेगा ऐसा कौन सा दिन है जो सताबदी का अंतिम दिन भी हो सकता है प्रथम दिन भी हो सकता है तो उसका answer होगा Monday अब समझेंगे बाद ध्यान से भाई अब चार सववा वर संडे में खतम हुआ है तो प्रथम दिन क्या होगा Monday होगा तो किसी भी सताबदी का प्रथम दिन और अंतिम दिन दोनों का दोनों क्या हो सकता है Monday हो सकता है पुछा गया प्रसना है अगला पुछेगा सताबदी का प्रथम दिन कौन-कौन सा हो सकता है तो सनीवार, गुरुवार और मंगलवार अगला पुछेगा सताबदी का या सेंचुरी यर का लास्ट डे अंतिम दिन कौन सा होगा तो सुकरवार, बुधवार और रहिवार समझेंगे, सोम وار पहले आप प्रिफरेंश को सो देंगे सुक्रवार, बुधवार और रहीवार, क्यों सोम वार, प्रथम और अंतिम दुन दोनों होता है ठीक बास माँ में आया, तो यह हो गया हमारी प्रथम दिन कुन-कुन सो हो गया, सनिवार, गुरुवार और मंगलवार और अंतिम दिन क्या क्या होगा, सुकरवार, बुधवार, सोमवार रईवार, और सोमवार प्रथम दिन भी हो सकता है और अंतिम दिन भी हो सकता है ध्यान समझेगा इस पर भी कोशन कहें के पूछ देते हैं तो हमने कलेंडर में पूरा-पूरा प्यास किया है कि मैं फर्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट, थर्ड पार्ट में लगभग पूरे चीजे, 80-90% चीजे कवर कर चुका हूँ जो रेलवे एक्जाम में, सीजी पी, सी में, व्यापर में समय पूछे जाते हैं आप इतना पढ़ लेंगे, तो भरोसा रखिए आपका कलेंडर का लगभग पार्ट, लगभग जो टॉपिक है, लगभग जो एक्जाम पूछे जाते हैं कवर हो जाएगा 10-20% आपको प्रेक्टिस करना होता है, बुक के कुछ मिसलिने स्पार्ट पढ़ने होते हैं जैसे पुछाता है, आज के 10 दिन बाद क्या होगा, या आज 10 दिन पहले क्या होगा तो अब समान ये बुद्धी लगाकर अपना common IQ लगाके उस चीज़ों का प्रस्नाव बना सकते हैं, बड़ा असानी से तो आज मैं calendar का part खतम कर रहा हूँ, आगे आने वाले में वीडियोस में reasoning का आ समानता, inequality test लेकर आने वाला हूँ क्योंकि मेरे कुछ student हैं, जो bank की त्यारी कर रहे हैं, जिसमें पांच प्रस्न कुछे आते हैं समानता के तो उसको मैं bank अधारित और भी RRB कुछ एक्जाम होंगे, जैसे आने आगे notification आएगा तो उसकर based on inequality test आ समानता की जाज लेकर आने वाला हूँ तो उमीद करता हूँ कि आपको calendar का तीनों पार्ट अच्छा लगा होगा, आप इस पर अच्छे से पढ़िए, जो भी आपको doubt होता है, किसी प्रकार समस्य आता है, उसे आप comment box उस तक पहुचाईए, वैसे इस प्रकार आप अच्छे से पढ़ेंगे, तो कोई doubt नहीं आने के लिए, आगे मैं reasoning के और वीडियो स्टाते रहूँगा, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद,